कश्मीर में एक मुर्गा बिका एक लाख रुपए का। आज से पहले आपने कभी ऐसा सुना है कि एक मुर्गा यानी उसकी कीमत जो है वो एक लाख है? नहीं सुना होगा, लेकिन ऐसा हुआ है कश्मीर में। मस्जिद की तामीर के लिए एक मुर्गा डोनेट किया गया और आपको बता दें, जब मुर्गा डोनेट हुआ, वो 50 साल के एक व्यक्ति ने जो ड्राइवर का काम करते हैं, उन्होंने मस्जिद की तामीर के लिए उस मुर्गे को डोनेट किया। लेकिन मस्जिद कमेटी ने जो है एक डिसीजन लिया, उस मुर्गे की बोली लगाई गई और उस मुर्गे की बोली जब लगी, वो मुर्गा जो है एक लाख रुपए में बिका। तो सोचिए मस्जिद को उस मुर्गे से कितना फायदा हुआ। कश्मीर से ये पहली खबर नहीं है, इससे पहले भी कश्मीर से खबर निकल कर आई थी, जिस खबर ने आप सबको हैरान कर दिया। और वो ये खबर थी कि एक बुजुर्ग खातून ने मस्जिद की तामीर के लिए एक अंडा डोनेट किया। आप सोचिए, एक अंडा जिसकी कीमत छह रुपए, पाँच रुपए या सात रुपए हो सकती है, हर एक जगह पर अलग अलग हो सकती है, लेकिन उस खातून को क्या पता था कि मैं मस्जिद की तामीर के लिए ये अंडा डोनेट कर रही हूँ और मेरे इस अंडे की कीमत जो है टू पॉइंट यानी दो लाख छब्बीस हजार हो जाएगी। यानी सोचने वाला कभी नहीं सोच सकता कि क्या होगा। वो अपने अपने यानी अपने गेस्चर से, अपने भाव से, अपने इमोशन से कोई भी चीज जो है वो दान कर रहा है, लेकिन अल्लाह देखिए, अल्लाह जो है वो किस कदर जो है वो नवाज रहा है और मस्जिद की डोनेशन के लिए किस तरह से पैसों में इजाफा हो रहा है। हालांकि आप सब लोग कहेंगे कि इस खबर में स्पेशल क्या है। खबर ये है कि मस्जिद अल्लाह का घर है और अल्लाह के घर को बनाने के लिए जब डोनेशन रेज किया जाता है, यानी डोनेट करने की बात की जाती है, जो लोग पैसे वाले हैं, जो लोग रसूख वाले हैं, वो पैसा दे देते हैं, लेकिन जिन लोगों के पास पैसा नहीं है, आपको बता दें वो क्या करते हैं। इसी तरह से सोपुर में मैं बात करती हूँ, इसी तरह से सोपुर में एक खातून है जिसकी बात करते हैं, उन्होंने मस्जिद की तामीर के लिए अंडा डोनेट किया था जिसकी कीमत थी दो लाख छब्बीस हजार रुपए। लेकिन अभी फिलहाल ये खबर थोड़ी पुरानी है, नई खबर जो है गर्दिश कर रही है, वो खबर ये है कि मस्जिद की तामीर के लिए, और ये हुआ कहाँ पर था पहले आपको वो बता देते हैं, राफियाबाद एरिया नॉर्थ कश्मीर बारामूला में, यानी बारामूला में एक मस्जिद की तामीर का यानी कंस्ट्रक्शन का काम लगा हुआ है और मस्जिद को बनाया जाना है और उसके लिए एक 50 साल के व्यक्ति हैं जिनका नाम है गुलाम मुस्तफ़ा पारे, वो उसी विलेज के रहने वाले हैं, वो 50 साल के हैं, वो मस्जिद की तामीर के लिए एक रोस्टर यानी एक मुर्गा डोनेट करते हैं, उस मुर्गे की बोली लगती है और उसे मोहम्मद अल्ताफ पारे जो है वो खरीदते हैं एक लाख का। जो पेशे से आपको बता दें कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि वो कामकाज करते हैं, फ्रूट व्यापारी हैं वो, और उन्होंने एक लाख का मुर्गा खरीदा। आप सोचिए मस्जिद की कंस्ट्रक्शन में वो एक लाख उन्होंने डोनेट किया, हालांकि मुर्गा उन्हें मिल गया। इसी से यंगस्टर ने जो है दो लाख छब्बीस हजार का अंडा खरीदा था, वो महिला भी बहुत खुश हुई थी। लेकिन जब इन पचास साल के जो व्यक्ति हैं गुलाम मुस्तफ़ा पारे से बात की, उन्होंने कहा था कि मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा था, मेरे पास पैसे नहीं थे, मैंने ये मुर्गा डोनेट कर दिया। अब मस्जिद कमेटी ने इसकी बोली लगाई और बोली लगाकर एक लाख रुपया मस्जिद के खाते में गया। हालांकि मस्जिद अल्लाह का घर है और अल्लाह के घर को आप लोग आबाद करें, लोग वहां पर नमाज पढ़ने जाएंगे, जरूरी नहीं है कोई एक दो तीन लाख चार लाख पचास हजार बीस हजार डोनेट करे।
आपकी जितनी तौफीक है आप उसी हिसाब से जो है मस्जिद की तामीर के लिए डोनेट करें। और जब कोई इसमें नमाज पढ़ने आएगा, कितना सवाब वाला काम होगा। और हमें हमारे बच्चों को जो है वो बताने के लिए कि देखिए हम इन मस्जिदों में नमाज पढ़ने जाते हैं, हमें इन मस्जिदों को आबाद करना है, उसके लिए हमें डोनेशन देना होगा। आप लोग अलग अलग तरीके से भी डोनेट कर सकते हैं। इन मस्जिदों के जो है अकाउंट्स भी आपको मिल जाएंगे, अगर आप चाहें तो इनके ऑफिशियल अकाउंट्स पर भी आप डोनेट कर सकते हैं। लेकिन जब आपको पता चले कि इस नेक काम के लिए डोनेशन हो रहा है तो डोनेट ज़रूर करें। अंडा हो, मुर्गा हो, कोई भी चीज़ हो, लेकिन मस्जिद के लिए डोनेट जो है वो ज़रूर करें। और आपको बता दें कि ये खबर जो है बहुत ज़्यादा अच्छी है, बहुत ज़्यादा पढ़कर जो मैंने सोचा कि आप लोगों को बताई जाए। इस खबर के बाद एक कमेंट तो बनता है, माशाअल्लाह, तो आप कह ही सकते हैं। आप भी इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, तमाम लोग इस खबर को जो है वो शेयर करके बताएं कि देखिए मस्जिदों के लिए भी डोनेशन करना, डोनेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद मस्जिद कमेटी क्या करती है, उनका फैसला है। तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए Jammu Bulletin न्यूज़।